Hello friends, welcome to our channel Crypto with Vishal. आज के वीडियो में गाइस कुछ बहुत इंपॉर्टेंट हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। बिटकॉइन के बारे में तो बात करेंगे ही करेंगे, पर इसके अलावा मैं सिंगापुर में हूँ, टोकन 2049 में सिंगापुर से रिलेटेड एक बहुत शॉकिंग चीज़ है crypto से रिलेटेड, जिसके बारे में आज के वीडियो में यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले चलते हैं crypto एनालिसिस पे। मार्केट कैप 1.7% अप, वॉल्यूम की बात करेंगे 10.4% डाउन, इनफ्लो की बात करेंगे रात 12 बजे से अब तक हमें दो इनफ्लो के डेटा देखने को मिले हैं 2871 बीटीसी का, और कल के दिन हमें देखने को मिले थे तीन इनफ्लो के डेटा 4043 बीटीसी के। फियर एंड ग्रीड इंडेक्स की बात करेंगे, न्यूट्रल में हम लोग 54 में, पिछले एक घंटे के सेंटीमेंट्स की बात करेंगे वो बाई के तरफ है। हीट मैप कल भी ग्रीन था, आज भी ग्रीन है। बीटीसी 1.82% अप, इथीरियम 2.52% अप यहाँ पे चल रहा है। बिटकॉइन के बारे में गाइस बात करेंगे तो फोर आवर टाइम फ्रेम पे एक पैटर्न बन रहा है यहाँ पे। प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा ये क्या पैटर्न यहाँ पे बन रहा है। इस पैटर्न के अकॉर्डिंग अगर हम लोग देखें तो ये एरिया हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, जो कि नियर अबाउट 64,000 के ऊपर का है। अगर हमारी कैंडल इस एरिया के ऊपर क्लोज होती है, क्योंकि करंटली अगर आप देखेंगे, मैं थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूं, तो जो हमारा एरिया था जिसके बारे में हम लोगों ने बात करी थी कि ये बिटकॉइन के लिए रेजिस्टेंस का एरिया रहेगा, उसी जोन से अगर आप देखेंगे एग्जैक्ट उसी जोन से बिटकॉइन को यहाँ पे रेजिस्टेंस मिला है। तो जो बिटकॉइन का करंट रेजिस्टेंस जोन था, बिटकॉइन फिलहाल उसको ब्रेक नहीं कर पाया है। लेकिन अगर इस एरिया को ब्रेक करता है और इस एरिया के ऊपर हमें कैंडल क्लोज होता हुआ देखने को मिलता है एक थोड़े ठीक ठाक वॉल्यूम के साथ, तो उसके बाद नेक्स्ट टारगेट बिटकॉइन यहाँ पे 69,000 के करीब जा सकता है। पर इंपॉर्टेंट है फोर आवर टाइम फ्रेम पे एक बार हमारे ये पैटर्न यहाँ पे बने। चार्ट को मैं टेलीग्राम के ऊपर भी शेयर कर दूंगा, वहां से भी आप देख लीजिएगा। तो अभी तक जो हमारा सपोर्ट और रेजिस्टेंस जोन था, जैसा लोग बोलते हैं crypto करेंसी मार्केट में चार्ट काम नहीं करते, मैं आपको बोलता हूं बिल्कुल न्यूज अपडेट अगर आती है उसका इंपैक्ट बहुत ज्यादा देखने को मिलता है, लेकिन अगर आप चार्ट की बात करें वो भी अगर सही तरीके से आप बनाएं तो काफी हद तक काम यहाँ पे करते हैं। तो बिटकॉइन के बारे में फिलहाल इतना ही है। अगर आप सपोर्ट की बात करते हैं तो हम लोग एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस जोन के अंदर ही हैं। सपोर्ट हमारे पास 61,400 का है और रेजिस्टेंस की बात करेंगे वो है हमारे पास 64,000 का। और उसके बाद इंपॉर्टेंट एरिया है, अगर ब्रेक होता है तो बिटकॉइन और ऑल्ट कॉइन्स में आपको एक रैली यहाँ पे देखने को मिल सकती है। अब आ जाते हैं एक बड़ी चीज पे, वो है बिंगएक्स का अपडेट आया है यहाँ पे, और बिंगएक्स हैक हुआ है। जैसे वजीरेक्स की हमने कहानी सुनी थी, बिंगएक्स का हुआ है, लेकिन बिंगएक्स बड़ा एक्सचेंज है। अगर आप टोकन 2049 इवेंट की बात करते हैं तो वहां पे जिनके सबसे बड़े स्टॉल थे उन्हीं में से एक बिंगएक्स। अगर आप पूरे इवेंट में सबसे बड़े की बात करते हैं तो वहां पे नियर प्रोटोकॉल ने सबसे बड़ा अपना स्टॉल लगाया हुआ था। एक अलग वीडियो करेंगे जिसमें पूरे ओवरऑल टोकन 2049 की क्या लर्निंग रही है उस बारे में बात करेंगे, क्योंकि अभी इवेंट तो खत्म हो गया है यहाँ पे, पर मैं अभी भी सिंगापुर में ही हूँ और कुछ लोगों से अभी और बातें होनी है, तो एक बार वो सारा कंप्लीट हो जाए उसके बाद एक डिटेल वीडियो में हम लोग बात करेंगे। उसमें बहुत क्रिटिकल इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिसके बारे में हम डिस्कस करेंगे।
पर वो हम लोग एक दो दिन बाद बात करेंगे। फिलहाल है बिंगेक्स के बारे में अपडेट। बिंगेक्स का हैक हुआ है और बिंगेक्स की अगर आप टीम देखोगे, सीपीओ है यानी कि चीफ प्रोडक्ट ऑफिसर है, उन्होंने भी ये ट्वीट किया है आज इस ये बिंगेक्स के ऊपर हैक हुआ है, पर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। 20 मिलियन का हैक हुआ है, 20 मिलियन बिंगेक्स के लिए कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। फिलहाल के लिए उन्होंने सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से 24 आवर के लिए यहाँ पे जो विड्रॉल थे उसको बंद कर दिए हैं। एक बार सारा सिस्टम खत्म हो जाएगा तो आप उसके बाद जो विड्रॉल करना चाहें तो वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। किसी भी एक्सचेंज में, चाहे वो बाइनेंस हो चाहे वो दुनिया का बड़ा एक्सचेंज हो, हमेशा मैं आपको बोलता हूँ एक्सचेंज में फंड मत रखो, हमेशा एक्सचेंज से बाय करो। फ्यूचर ट्रेड लेते हो तो समझ में आता है कि आप थोड़ा फंड वहां पे रख रहे हो, पर हमेशा फंड को अपने हार्डवेयर वॉलेट में डाल के रखो। जो भी हार्डवेयर वॉलेट आप यूज करना चाहते हो करो, पर एक्सचेंज में कभी भी फंड मत रखो। हमने पास में बहुत सारे इश्यूज एक्सचेंजेस के साथ होते हुए यहाँ पे देखे, पर इसमें एक बहुत और इंपॉर्टेंट चीज है सिंगापुर से रिलेटेड। यहाँ पे टोकन 2049 का इवेंट हो रहा है सिंगापुर में, तो इसका मतलब क्या है कि सिंगापुर में अगर मैं सिंपल से टर्म्स में समझूं कि crypto को सपोर्ट यहाँ पे किया जाता है। एक और बड़ी चीज, अगर आप बिंगेक्स के बारे में बात करते हैं तो बिंगेक्स जो है वो सिंगापुर बेस्ड crypto एक्सचेंज है। इसका क्या मतलब है कि सिंगापुर बेस्ड एग्जाम्पल आपको मैं यहाँ पे बता रहा हूं कि जैसे कि कॉइन डीसीएक्स है या फिर वजीरेक्स है या फिर मुद्रेक्स है, ये सब इंडियन प्लेटफॉर्म है। क्या ऐसा हो सकता है कि इंडियन प्लेटफॉर्म जो इंडिया में बेस्ड है, जो इंडिया में रजिस्टर्ड है, जो इंडिया से ऑपरेट कर रहा है, वो इंडिया में ना चले? अब आप कई लोग बोलेंगे क्या फालतू की बात कर रहे हो, यही चीज मुझे सिंगापुर में आके समझ में आई है, क्योंकि सिंगापुर में जो सेकंड crypto का हब यहाँ पे जिसको बात हो रही है, दुबई के बाद सेकंड जो कंट्री है उसमें सिंगापुर में यहाँ पे बात हो रही है, पर सेम चीज एक ऑपोजिट यहाँ पे, और वो ये है कि ये एक्सचेंजेस बैन है सिंगापुर में। मैं आपको दिखा रहा हूं बिंगेक्स के अगर आप वेबसाइट पे जाओगे यहाँ पे तो वो बता रहा है कि इस रीजन में ये बैन है। जो एक्सचेंज सिंगापुर बेस्ड है वही एक्सचेंज सिंगापुर में एक्सेस नहीं होता। सिंगापुर में अगर मैं ऐप में, ब्राउजर में तो चलो फिर भी खुल रहा है, पर अगर मैं ऐप में जाता हूं तो हमारे इंडिया में क्या है, जैसे कि आप बाइनेंस था, कुकॉइन था, फिलहाल तो एफआईयू में रजिस्टर हो गए, पर उससे पहले क्या था, उनकी ऐप चल रही थी, प्ले स्टोर ऐप स्टोर से हटी थी, पर ऐप यूज कर सकते हैं। पर यहाँ पे आप बिंगेक्स का ऐप ही यूज नहीं कर सकते। जैसे ही आप ऐप यूज करने जाते हो तो आपके सामने यही नोटिफिकेशन आ जाता है, आईपी एड्रेस वाला, आप एक्सेस नहीं कर सकते। एमईएक्ससी, एमईएक्ससी भी सिंगापुर बेस्ड है, पर एमईएक्ससी में भी सेम कहानी है, वो यहाँ पे सपोर्ट नहीं करता। आप समझो कितना बड़ा सरप्राइज है कि एक्सचेंज सिंगापुर बेस्ड है, पर सिंगापुर में जो है ऑपरेट नहीं, खुलते नहीं है, चलते नहीं है यहाँ पे। लकीली मुझे यहाँ पे कुछ ऐसे लोगों से मिला जो सिंगापुर में ही रहते हैं सालों से, जिनको पूरा पता है। तो उन्होंने बड़ी इंटरेस्टिंग चीज बोली यहाँ पे। उन्होंने बोला कि ये एक्सचेंजेस सिंगापुर में रजिस्टर्ड है क्योंकि जो गवर्नमेंट है वो रजिस्टर करने दे रही है, पर गवर्नमेंट यहाँ पे crypto को सपोर्ट नहीं करती है। गवर्नमेंट यहाँ पे सपोर्ट कर रही है ब्लॉकचेन को।
Crypto को सपोर्ट नहीं कर दी, ब्लॉकचेन को कर दी है। तो जो इंडिया में हमारे सामने इश्यूज है वही है, लेकिन रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस यहाँ पे इजी है अगर इंडिया से कंपेयर करते हैं यहाँ पे। तो उस वजह से एक्सचेंजेस रजिस्टर्ड हो रहे हैं यहाँ पे, क्योंकि गवर्नमेंट ने जो रूल्स बनाए हैं रजिस्ट्रेशन के वो आसान है, लेकिन सेम टाइम पे गवर्नमेंट इस चीज को मना कर दी है कि आप यहाँ पे इंडिया में चल सकते हो। बाइनेंस जरूर चल रहा है, कुकॉइन जरूर चल रहा है, पर जो और एक्सचेंजेस हैं जिसको हम लोग इंडिया में यूज करते हैं इजीली, वो यहाँ पे सारे के सारे बैन है। सिंगापुर के कुछ अपने भी एक्सचेंज हैं वो यहाँ पे चल रहे हैं, पर बड़े एक्सचेंजेस बाकी के यहाँ पे बैन है। और मुझे बहुत सरप्राइज हुआ इस चीज का कि ये सारे के सारे सिंगापुर बेस्ड हैं, पर सिंगापुर में यहाँ पे ऑपरेट नहीं हो रहे हैं। तो इससे crypto की एक रियलिटी भी समझ में आ रही है कि गवर्नमेंट जो आज हम इंडिया में जब बैठे होते हैं ना, तो हमें लगता है कि यार दुनिया में क्या हो रहा है, देखो एक्सचेंजेस रजिस्टर्ड है, क्योंकि मेरा भी यही परसेप्शन है जब मैं इंडिया में बैठा हूं तो मुझे ये लग रहा है कि दुबई में तो चलो हम लोगों ने बहुत बार अटेंड किया, दुबई में भी मैंने आपको बोला है ये चीज़, दुबई जो गवर्नमेंट है वो भी सपोर्ट कर दी है crypto को, लेकिन अगर आपको एक पेमेंट गेटवे चाहिए और आप एक crypto करेंसी प्लेटफॉर्म है तो आपके लिए वो लेना बहुत भारी पड़ जाता है। गौर जो बैंक्स हैं वो आपको बहुत इजीली अकाउंट ओपन करके नहीं देते हैं जितने वो बाकी कंपनीज को देते हैं। तो ज़्यादातर कंपनी crypto के नाम पे रजिस्टर ही नहीं होती है, वो ट्रेडिंग कंपनी बनती है, नॉर्मल ट्रेडिंग बनती है या फिर IT company बनती है, वहां से उनके पास लाइसेंस आता है, उसको वो अपने एक्सचेंज में यूज करते हैं। तो सेम कहानी उस कंट्रीज में, पर हाँ दुबई में ऐसा नहीं कोई एक्सचेंज बैन है, लेकिन दुबई के बाद जिस कंट्री का सेकंड नंबर में बात हो रही है सिंगापुर, वो बहुत बड़ा मुझे सरप्राइज लगा यहाँ पे। और जो लोग हैं यहाँ पे उनका भी यही बोलना है कि गवर्नमेंट सपोर्ट कर दी है पर crypto को बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं कर दी है। तो जो हम दूर से कई बार इस चीज़ के बारे में सोचते हैं कि इंडिया में ही शायद ऐसी चीज़ें हैं, ऐसा कुछ नहीं है। जब आप बाहर आएंगे ना और आप जब बाकी कंट्रीज में जाएंगे और उन लोगों से बात करेंगे तो वहाँ भी आपको सेम कहानी यहाँ पे देखने को मिलेगी। पर उम्मीद है कि जिस तरीके से चीज़ें बदल रही हैं उस तरीके से धीरे धीरे चीज़ें बदलेंगी और सारी चीज़ें हमें आने वाले कुछ सालों के अंदर सॉर्ट होती हुई देखने को मिलेगी। इसमें यूएस इलेक्शन फिर से बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, क्योंकि हर कंट्री अल्टीमेटली यूएस को एक देखती है, एक बेंचमार्क बनता है वहां पे कि वो इस चीज़ को कर दें। तो अगर ट्रंप जीतते हैं, कंडीशन, अगर ट्रंप जीतते हैं, सेकेंड चीज अगर ट्रंप जो बोल रहे हैं वो करते हैं, क्योंकि मैंने बहुत बार इस चीज के बारे में बोला है, कई बार वो कुर्सी हमें अलाउ नहीं करती, वो पोजीशन हमें अलाउ नहीं करती, जिस पोजीशन में हम आ जाते हैं उस पोजीशन पे आने से पहले हम लोग इस बारे में बोलते हैं कि हाँ हम ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, लेकिन जब हमारे पास वो पोजीशन आ जाती है तो पोजीशन हमें कई बार अलाउ नहीं करती वो चीज़ कर पाने के बारे में। होपफुली ट्रंप जीते और वो इस चीज़ के बारे में ना करें जो नहीं करना चाहिए, और वो इस चीज़ के बारे में करें जो वो बोलने। अगर ऐसा होता है तो बाकी कंट्रीज के सामने भी एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल सेट हो सकता है, और उसके बाद शायद हमारी जो प्रॉब्लम है यहाँ पे वो बहुत जल्दी रिजॉल्व हो सकती है। तो आपको क्या क्या लगा यहाँ पे जो मैंने सिंगापुर का बताया, कि आप लोगों को पता था या कोई आप लोगों का और ओपिनियन है, सजेशन है, या आप कुछ शेयर करना चाहते हैं इस तरीके एक्सपीरियंस किसी दूसरी कंट्री में, तो ज़रूर मुझे एक बार कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो वीडियो पसंद आया इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं, फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं, जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। crypto करेंसी मार्केट के रेगुलर अपडेट्स के लिए टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। Thank you friends.